आदि अस्य यतो नवया दि तरता चार थे स्भिज्ञा स्राव ते ने ब्रह्मुर्दाया दिकवे मुःयंतियत्सूरया हुआ ते जो बारि मृदाया दिकवे निमयो तरत्र शर्वोम्रिशाः दाना स्वेन सदा निरस्त कुहकं सक्यंपरं देवह। हम सभी लोग यहां पर उस परम सत्य की कथा सुनने के लिए बैठे हैं। सत्य नहीं परम सत्य सत्यम परम धीमें। जन्माद यस्यतो नोयाद तर्तह जो जन्म के पहले भी था। और जो मरण के बाद भी बिलेगा। ना तो हमने जन्म के पहले का देखा और ना मरण के बाद का देखा। ना उस और दिखाई पड़ता है और ना इस और दिखाई पड़ता है। तो यह जो बीच का है इसे ही हमने सत्यमाद लिया है। किन्तु सच्चाई यह है कि यह भी हमारी आखों के सामने हर दिन छीन हो रहा है। जब कोई चीज हम से दीरे दीरे दूर जा रही है। हमारी आखों के सामने ही ठीन हो रहा है। हमारा ही अपना शरीर, हमारी आखों की जूति पहले पढ़ सकते थे। अभी नहीं पढ़ सकते चस्मा लगाना पढ़ता है। तो आखों की रोशनी जोती छीन हो गई हमारी सरीर का सोंदर धीरी-धीरी छीन हो गया बालों की चमक धीरी-धीरी गायब हो गया तो निश्चित रूप से जब हमारी आँखों के सामने ही हमसे ही हमारी चीज जिसे हमने अपना माना हुआ है वो धीरे धीरे लुट रहा है, मिट रहा है तो ऐसी अवस्था में निश्चित रूप से हमें ये तो खोश करना पड़ेगा कि फिर वह सत्य क्या है जिसे हम अपना मान कर बैठे थे वह उसे दूर चला जाया है तो फिर हमारा अपना कौन है जन्माद यस्यतो लोयाद तरता है चार्थी से लेक्यस्वराथ और इसलिए भगवान संकराचारी ने कहा अंगंगलीतं भगवान संकराचारी के बढ़िया दूत बचन अंगंगलीतं अंगंगलीतं पलीतं मुन्डं दसन बीनम जातम कुली सारे सरीर की चमक गायव हो गई सरीर जुर्यों का धेर हो गया सिर के बाल देरे देरे अब इनको रोका नहीं जा सकता जाने को तयार बेटे जिन्हों ने हमको देखा है दस साल पहले अमेरिका में भी तो देरे देरे वह बात नहीं रही और कितने लोग अपने को जूटने ताहत लगा कर जवान समझने की कोशिस करते हैं और कितने लोग ऐसे मिलते हैं बोले या अगर वास्तों हमारे बाल कभी सफेद हो जाए रात तो रात तो हम सीसे में अपने को खुद नहीं पहचान सकते कि हम को होने क्योंको जैसे ही तो चार सफेद होने सुरू हुए तो देरे देरे कलर करना सुरू कर दिया तो अपनी ही असली तस्बीर हमसे जुदा हो जुदा हो अंगमगली तम यह भगवान संकराचारी के संस्कृत में लिखे गए इस लोग हैं आप यह बत समझने को कोई राम कर था कि जोपाई जल रही है अंगमगली तम पली तम मुन्दम दसन भीनम जातम तम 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 धिरे दिर सब विदा हो बया और तब बुले महाराज हम उपर आपने भोजन की व्योस्था रख दी लेकिन हम तो जा नहीं सकते हैं अब तो हम चल नहीं सकते हैं वो इंतिजाम कीजें को लिफ्ट लगाई हैं अब यहां दो मंजिल में कौन लिफ्ट लगाएं हैं हैं हमको भोजन कमरे में चाहिए और जो लोग आज तक उसंते को चले जा रहें कभी सोच सकेंगे गगली बार जबाएं तो हो सकता ना चल सकें और वो भी कहेगा महाराज मेरे विव्योस्था कीजी तब क्या हो गया ब्रे दोया पी ब्रे दोया पी ग्रिही त्वा दंगं तदपिनमुं चर्दियाशा पिन्गं दीरे दीरे सब हमसे जा रहा है लेकिन फिर भी आथ दिखाना बंद नहीं करते अब आगे क्या होगा अभी भी उन्हें लोगों से आशा लगाए बैठे हुएं जिनोंने कितनी ही बार निरास किया है जो कितनी ही बार हमको छोड़ कर चले गए हैं तो साथ ठीक हो जाए बेटा दूर चला गया है साथ कभी समझ में आ जाए तो पास आ जाए ब्रे दो यापी ब्रे दो यापी ब्रे दो यापी ग्रही त्वा गंगं तदपी न मुन चलती आवशा किरी जब दूर तो भागवान संक्राचार ने कहा कि अवे सब तुमसे दूर होता जा रहा है दीरी दीरी और तुम सेम इसको देख रहे हो और अनगोव कर रहे हो और तुमने लाख कोशिस भी कर लिया लेकिन फिर भी इनको तुम रोक नहीं सके बड़ी कोशिसे लोक करते हो ठीके बहुत करो के तो दो पान साल और किसका सकते हो इससे ज्यादा तो नहीं तो इसले भगवान संकरा चार ने का अब इसके चकर में जाता मत पड़ो संप्राप्ते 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 नहीं नहीं रक्षते दुखत्वीकर कोई ऐसा से धांत नहीं जख़ान नहीं जो मरने से तुमको बचा दे और इस लिए स्वीमत भागुत में कहा गया कि मरने से बचने की कोशिस मत करो, मरन को समझने की कोशिस करो इसको समझो जब कोई नहीं तुम्हें बचा सकता है, कोई सूत्र, कोई सूत्र